Good morning students, welcome to my VidiyaHub Tutorials channel. जैसे कि आपको पता है क्वांट्स का क्रैश कोर्स चल रहा है, उसमें बहुत सारे चैप्टर्स ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। ये जो आपका चैप्टर नया स्टार्ट किया था that is time and distance. Time and distance का part one and second already upload हो चुका है। ये आपका पार्ट थ्री है time and distance, जिसमें हम इसके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और ये ज-, जितने भी इस वीडियो में क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं ये सारे प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में आ चुके हुए क्वेश्चन हैं, ठीक है। चाहे वो सी डी एस का एग्ज़ाम हो, एस एस सी का एग्ज़ाम हो, ये सारे क्वेश्चंस उन्हीं, अ, जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में से लिए गए हैं। Now start with the list, let's start with the first question आपकी स्क्रीन पे है। The first question is, if Karan travels at a speed of 60 kilometre per hour and cover a distance in 9 hours, then how much time will he take to travel the same distance at a speed of 90 kilometre per hour? पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं। क्वेश्चन में बोला है कि यदि जो करण है वो, अ, ट्रैवल कर रहा है तो वो 60 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से, गति से वो ट्रैवल कर रहा है, और वो जितना भी ट्रैवल कर रहा है स्पीड से तो वो 9 घंटे लेता है। क्वेश्चन में ये पूछा है अगर डिस्टेंस सेम रहे और वो 60 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से नहीं, वो 90 किलोमीटर पर आवर, पर आवर की रफ्तार से चले तो वो कितना टाइम लेगा। ठीक है जी, क्वेश्चन मैंने आपको समझा दिया है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपकी, अ, सोल्यूशन आपके बोर्ड पे है। हाँ जी, पहले हमें क्या गिवन है, जो जो गिवन है पहले वो लिख लेते हैं। पहले एक स्पीड 1 गिवन है, ठीक है, स्पीड 1 उसका नाम दे देंगे, वो आपको गिवन है 60 किलोमीटर पर आवर, ठीक है जी। उसके बाद आपको टाइम गिवन था, टाइम गिवन है आपको 9 आवर्स, ठीक है, 9 आवर्स। नेक्स्ट उन्होंने बोला है कितना टाइम लगता है अगर वो सेम डिस्टेंस 90 किलोमीटर पर आवर में करते हैं, कितना, अ, टाइम लगता है, ठीक है ना, तो उस सेम डिस्टेंस। तो आप देख सकते हैं अगर मैं इस दो इंफॉर्मेशन को यूज़ करूं तो मेरा जो है दूरी निकल सकती है, और उतनी ही दूरी पे अगर मैं 90 किलोमीटर पर आवर रखूं तो मेरा टाइम निकल सकता है। क्लियर? तो हाँ जी, हम ऐसा ही करेंगे। अब हम डिस्टेंस यानी कि दूरी निकालेंगे, तो डिस्टेंस दूरी का फार्मूला लगाएंगे। आपने पार्ट 1 और 2 में ऑलरेडी ये, अ, सीख लिया है कि डिस्टेंस कैसे निकालते हैं। तो उसका क्या होता है, स्पीड को गुना करते हैं टाइम के साथ, ठीक है जी। अब ये आवर्स है, ये किलोमीटर पर आवर है, तो यूनिट भी सेम है, तो किलोमीटर्स में निकलेगा डिस्टेंस। तो स्पीड आ गई आपकी 60 और टाइम आ गया 9, तो ये कितना निकल आया 540। आपका जो डिस्टेंस आ गया वो कितना आ गया 540, ठीक है जी, ये आपका डिस्टेंस आ गया। अब उसने कंडीशन क्या दी थी कि अब आपकी जो स्पीड है वो कितनी हो गई है, वो आपकी 90 किलोमीटर पर आवर हो गई है।
और DISTANCE आपका सेम रहेगा। It means पहले जितना DISTANCE था अभी भी उतना DISTANCE रहेगा, तो वो कितना रहेगा, 540 किलोमीटर रहेगा। क्लियर? अब हमें क्या निकालना है, TIME निकालना है। तो TIME का फार्मूला हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, DISTANCE अपॉन SPEED। अगर यहाँ SPEED है तो यहाँ TIME है, अगर यहाँ SPEED है तो यहाँ TIME है, डी हमेशा ऊपर ही रहता है। आगे DISTANCE की वैल्यू पुट करेंगे, that is 540, और SPEED जो कितनी गिवन है वो गिवन है 90। इनकी कटिंग करेंगे तो ये कितना आ गया, 6 किलोमीटर पर आवर, ओ सॉरी 6 आवर्स और नॉट एक, SPEED, हम तो TIME निकाल रहे थे, तो 6 आवर्स यानी कि 6 घंटे। ठीक है जी, ठीक है। तो अगर वो इस SPEED से चलाता है तो वो 9 घंटों में पहुंचता है, अगर वो 90 किलोमीटर पर आवर की SPEED चलाता है तो वो 6 घंटों में पहुंचता है। Now come to the next question. Second question आपकी, अ, स्क्रीन पे है। Question is the SPEED of a bus is 72 kilometre per hour, the DISTANCE covered by the bus in 5 second is. ठीक है, क्वेश्चन समझ लेते हैं। क्वेश्चन में ये बोला है कि एक बस है, उसकी जो रफ्तार है वो 72 किलोमीटर पर आवर की है और वो DISTANCE कितना कवर करेगी अगर वो 5 सेकंड चले तो DISTANCE कितना कवर करेगी, ये क्वेश्चन था। ठीक है, आप क्वेश्चन के में क्या करेंगे, जो जो इन्फॉर्मेशन लिखी है, अ, लिखी है उसको पहले लिख लेंगे। तो ये सेकंड सोल्यूशन आपके बोर्ड पे है। गिवन क्या है, पहले तो मुझे SPEED गिवन है, ठीक है, मुझे गति गिवन है, गति जो गिवन है वो है 72 किलोमीटर पर आवर, ये मुझे गति गिवन है। ठीक है जी। उसके बाद उन्होंने बोला कि आपको 5 सेकंड, और मैं आपको जो ऑप्शंस हैं मैं एक मिनट ऑप्शंस दे देती हूँ। यहाँ पे आपको ऑप्शंस आपके बोर्ड पे हैं, पहले इस क्वेश्चन को खुद ट्राई करें, ठीक है, वीडियो को पॉज करें, क्वेश्चन को खुद ट्राई करें। ऑप्शंस आपके सामने हैं, आप देख सकते हैं कि आपका आंसर क्या है, और अगर आपको दिक्कत आती है तो आप वीडियो में इसका सोल्यूशन भी देख सकते हैं। हाँ जी, अब देखते हैं निकालना कैसे है। गति गिवन है आपको जो 72 किलोमीटर पर आवर, और आपको जो TIME गिवन है, ठीक है, जो आपको समय गिवन है वो गिवन है 5 सेकंड, ठीक है, 5 सेकंड गिवन है। अब हम क्या करेंगे, अब जो आप अपने आंसर्स देखें तो सारे आंसर्स मीटर में हैं, ठीक है, सारे आंसर्स मीटर में हैं, और यहाँ पे क्या गिवन है, किलोमीटर पर आवर, ठीक है। It means, it means मुझे सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इस SPEED को किलोमीटर पर आवर को कन्वर्ट करना पड़ेगा मीटर पर सेकंड में।
क्योंकि डिस्टेंस मीटर में है, TIME मेरा सेकंड में है, तो इसको कन्वर्ट करूँगी मीटर पर सेकंड में। मैंने आपको क्या सिखाया था कि यहाँ पे एक जब हमने बड़ा है, हमने छोटे पे जाना है, छोटे पे जाना है, it means छोटा डिजिट ऊपर रखेंगे, यही बोला था। और कितना है आपकी 72, इसी को तो चेंज करना है, ठीक है ना, इसी SPEED को तो चेंज करना है। जब आप इसकी कटिंग करोगे, ठीक है, ये गया इसके 4 पे, ये आ गया 20, तो हम ये बोल सकते हैं कि आपकी जो SPEED आई है वो कितनी आई है, वो 20 मीटर पर सेकेंड आई है। SPEED चेंज हो चुकी है, तो ये मेरी जो गति है वो ये निकल के आई है, ठीक है जी। और उधर से जो मेरा समय था वो 5 सेकंड का था। हमें निकालना क्या था, डिस्टेंस निकालना था, यानी कि दूरी निकालनी है। उसका फार्मूला क्या होता है, SPEED इनटू TIME. ये हम ऑलरेडी पार्ट 1 में डिस्कस कर चुके हुए हैं। गति जो है वो है 20 मीटर पर सेकेंड और जो TIME गिवन है वो गिवन है 5। तो आप आंसर निकाल सकते हैं, आंसर is 100 metre. तो ऑप्शंस देख लेते हैं, 100 मीटर, 200 मीटर, 300 मीटर या 400 मीटर। तो option A is your correct answer, 100 metre. Now come to the next question. हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। The question is, a man travels for 5 hours 15 minutes. If he cover first half of the journey at 60 kilometer per hour and rest at 45 kilometer per hour, find the total distance traveled by him. Question समझ लेते हैं। क्वेश्चन में ये बोला है कि एक आदमी ट्रेवल कर रहा है और पूरी जर्नी जितनी उसने ट्रैवल की है उसका जो TIME गिवन है वो 5 घंटे 15 मिनट गिवन है। यदि, यदि वो पूरी जर्नी का पहला हाफ करता है तो वो 60 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से करता है और बाकी का बचा हुआ वो 45 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से करता है। तो आप बताओ कि find the total distance travelled by him, उसने टोटल डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया। क्वेश्चन देख लेते हैं, थर्ड सोल्यूशन आपके बोर्ड पे है। हाँ जी, जैसे लेट सपोज ये पूरी जर्नी थी, ठीक है, ये पूरी जर्नी थी और ये पूरी जर्नी उसने कितने में की है, उसने ये पूरी जर्नी 5 आवर्स 15 मिनट में की है, यही गिवन है। और बोला है कि जो फर्स्ट हाफ है, ये फर्स्ट हाफ जो है ये इसने 60, अ, कितना था, 60 किलोमीटर, तो 60 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से किया है। और जो सेकंड हाफ है वो 45 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से किया है। और क्वेश्चन में बोला है कि आप टोटल जो डिस्टेंस है वो निकालो, ठीक है, हमने यहाँ पे डिस्टेंस निकालना है, यानी कि उसकी दूरी निकालनी है कि टोटल दूरी कितनी है।
ठीक है जी। अब आप एक चीज़ ध्यान से देखें, मुझे रफ्तार तो गिवन है फर्स्ट हाफ की, सेकंड हाफ की, बट जो TIME गिवन है वो तो मुझे पूरी जर्नी का गिवन है, फाइव आवर्स फिफ्टीन मिनट का गिवन है, ठीक है जी। तो आप DISTANCE भी निकालना है, तो आप, अ, एक चीज़ को देखें कि अगर हम इसको इक्वेशन बनाएं तो इक्वेशन कैसे बन सकती है। इक्वेशन इसकी बनेगी कि जैसे समय है, ठीक है, जैसे TIME है, उसका फार्मूला क्या होता है, TIME का फार्मूला होता है DISTANCE अपॉन में SPEED, यही फार्मूला होता है, DISTANCE अपॉन में SPEED। DISTANCE मुझे पता नहीं है, पर जो DISTANCE है वो फर्स्ट हाफ का एक DISTANCE है और सेकंड हाफ का एक DISTANCE है, दो DISTANCE गिवन है, ठीक है, और दोनों को क्लब करूंगी तभी टोटल DISTANCE आएगा। तो DISTANCE मुझे नहीं पता, तो मैं इसको एक्स रख लेती हूँ कि ये एक DISTANCE है, ये दूसरा DISTANCE है, ठीक है। और जो इसकी SPEED है, पहले की जो SPEED थी वो 60 किलोमीटर पर आवर है और जो दूसरे की है ये 45 किलोमीटर पर आवर है। अगर आप देखें तो ये मैंने क्या लगाया, डी ओवर टी, और ये भी क्या लगाया, और सॉरी टी नहीं एस, not A T, S SPEED है ना, वो मुझे SPEED गिवन है। और यहाँ पे भी क्या लगाया, डी ओवर एस लगाया, ये एस वन था, ये एस टू था। अगर आप देखें तो ये कित-, क्या निकल के आता है, ये TIME ही तो निकल के आता है, ठीक है, ये TIME ही तो निकल के आता है, राइट। अब हमने ऐसे ही क्वेश्चन, और TIME मुझे कितना गिवन है, TIME मुझे गिवन है फाइव आवर्स फिफ्टीन मिनट्स, ठीक है। तो पहले आप एक चीज़ ध्यान रखिए कि मुझे फाइव आवर्स और फिफ्टीन मिनट्स गिवन है, ठीक है। इसको टोटल आवर्स में चेंज करने के लिए फाइव आवर्स तो ठीक है, फिफ्टीन मिनट को चेंज करने के लिए मुझे सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है, मुझे सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा। तो सिक्सटी से डिवाइड करने के लिए, एक सेकेंड, सिक्सटी से डिवाइड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आप इसकी कटिंग करनी पड़ेगी। तो कटिंग में करके ये कितना आता है, वन बाय फोर, ठीक है। यहाँ पे फाइव था और ये वन बाय फोर है, तो जब इसको सॉल्व करेंगे फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस वन twenty one divided by four, तो इसको यही तो मेरा TIME है, राइट। ये मेरा टोटल TIME निकला, ये DISTANCE अपॉन SPEED और DISTANCE अपॉन SPEED, बस इसी को हमने सॉल्व कर देना है। बाकी सारी चीज़ें मैं रिमूव कर रही हूँ, ठीक है। तो ये आ गया हमारा DISTANCE अपॉन SPEED, और ये भी कितना आ गया, DISTANCE अपॉन SPEED आ गया। ओके, अब हमने क्या करना है, इसके बाद एलसीएम ले लेंगे। अब एलसीएम लेने के लिए क्या था, सिक्सटी और फोर्टी फाइव का एलसीएम लेना है, तो सिक्सटी बिग वन है तो सिक्सटी का टेबल लिखना पड़ेगा। तो sixty, one twenty, one eighty, two forty, एक एक करके चेक कर लेते हैं। तो फोर्टी फाइव के टेबल पे सिक्सटी नहीं आता, यानी कि इसका एलसीएम नहीं हो सकता। फोर्टी फाइव के टेबल पे हमारा वन ट्वेंटी भी नहीं आता, तो ये भी इसका आंसर नहीं हो सकता, राइट। तो, अ, ये कितना आ गया, एटी। तो फोर्टी फाइव के टेबल पे और सिक्सटी के टेबल पे दोनों पे वन एटी आता है। It means इनका जो एलसीएम है वो कितना है, वन एटी है।
वन बाय वन करके सॉल्व कर लेंगे, ठीक है जी। अब यहाँ पे 60 इस पूरी को 180 के साथ सॉल्व किया तो आप देख सकते हैं ये आता है थ्री एक्स, सेम एज इस पूरी वाली को 180 के साथ सॉल्व किया तो ये कितना आता है फोर एक्स, और यहाँ पे कितना है twenty one divided by four. आगे सॉल्व करेंगे फोर प्लस थ्री तो ये आ गया आपका सेवन एक्स, ठीक है, और इधर कितना आ गया 180 और यहाँ पे कितना आ गया twenty one divided by four. अब इनको आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद ये आएगा, ठीक है जी, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया। हाँ जी, अब ये क्या करेंगे, ये आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो इधर जाके डिवाइड हो जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे x की वैल्यू रह जाएगी। अब कटिंग करेंगे तो सेवन सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ठीक है, टू टू ज़ा फोर टू नाइन्टी और ये आ गया फोर्टी फाइव, ठीक है, ये आ गया फोर्टी फाइव। उसके बाद ये कितना आ गया आपका फोर्टी फाइव इंटू थ्री, ठीक है, तो फोर्टी फाइव को थ्री के साथ करोगे क्या क्या आ गया वन थर्टी फाइव, ठीक है, तो ये आपका आ गया वन थर्टी फाइव। तो आप बोलोगे कि x की वैल्यू कितनी निकल आई है वन थर्टी फाइव, यानी कि आपका जो डिस्टेंस निकला है वो वन थर्टी फाइव निकला है। अब आप देखिए एक डिस्टेंस ये था, एक डिस्टेंस ये था, फर्स्ट हाफ और सेकेंड हाफ, टोटल डिस्टेंस नहीं निकला है, ये मेरा एक फर्स्ट हाफ निकला है, तो सेकेंड हाफ भी कितना होगा one thirty five. It means, it means जो मेरा टोटल डिस्टेंस होगा वो कितना होगा x plus x, यानी कि one thirty five plus one thirty five. तो ये आप कहेंगे कि आपका जो टोटल आंसर है वो कितना आता है टू सेवेंटी किलोमीटर आंसर, ठीक है, two seventy kilometre answer. Now come to the next question. Fourth question आपकी स्क्रीन पे है। The question is a car covers 650 kilometres in 12 hours and the other 850 kilometre in 18 hours and find the average speed of the car. ये सेम क्वेश्चन हम पार्ट टू में डिस्कस कर चुके हुए हैं। प्लीज़ रिक्वेस्ट है इस क्वेश्चन को आप खुद सॉल्व करिए वीडियो को पोस्ट करके, और अगर आपको नहीं आता तो पार्ट टू में जाके इसका कॉन्सेप्ट समझें। Now come to the fourth question. Fourth solution आपके बोर्ड पे है, जो जो गिवन है वो लिख लेते हैं। डिस्टेंस गिवन है आपको 650 किलोमीटर, ठीक है जी, और टाइम गिवन है आपको 12 आवर्स, और उधर से बोला है the other, एक और डिस्टेंस गिवन है वो आपको 850 किलोमीटर गिवन है, और आपको जो टाइम गिवन है वो गिवन है 18 आवर्स, ठीक है जी, यही गिवन है स्टेटमेंट। अब हमें निकालने को क्या बोला है, एवरेज स्पीड निकालने को बोला है, एवरेज स्पीड।
और एवरेज स्पीड ये ऑलरेडी जो डिस्कस है वो मैं वहाँ कर चुकी हूँ, आप पार्ट टू में जाके देख सकते हैं, जिसका फार्मूला क्या होता है, total distance upon total time, right. तो टोटल डिस्टेंस, ये डिस्टेंस अलग है, ये डिस्टेंस अलग है, इनका टोटल लगा देंगे तो it means six fifty plus eight fifty, पर टोटल TIME भी बोला है तो TIME मुझे निकाल के गिवन है, ठीक है ना, निकाला हुआ है, that is eighteen, twelve plus eighteen, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं थी, इन सबका प्लस लगा देंगे तो ये आ गया फिफ्टीन हंड्रेड और ये आ गया थर्टी, और इनकी कटिंग कर देंगे तो ये कितना आ गया आपका फिफ्टी किलोमीटर पर आवर। तो ये आपकी आ गई एवरेज स्पीड, ठीक है, फिफ्टी किलोमीटर पर आवर, ठीक है। Now come to the next question. Fifth question आपकी स्क्रीन पे है। The question is a vehicle travel at the rate of 80 kilometre per hour, what distance will it travel in 15 minute. तो क्वेश्चन समझ लेते हैं। क्वेश्चन में बोला एक व्हीकल है जो कि 80 किलोमीटर पर आवर की गति से चलता है और वो 15 मिनट में कितना डिस्टेंस जो है वो कवर करेगा। वेरी सिंपल क्वेश्चन, ठीक है। आप पहले क्वेश्चन को खुद ट्राई करना, ये आपका फिफ्थ सोल्यूशन बोर्ड पे है, मैं ऑप्शंस दे देती हूँ सो that कि आप उसको खुद ट्राई करिए। और अगर किसी का निकल रहा है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, अगर आपको कोई डाउट है तो आप वहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, ठीक है जी। हाँ जी, ये क्या है, ये आपको गिवन है मीटर, ठीक है। क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, क्वेश्चन में जो जो बोला है वो लिख लेते हैं। पहले तो मुझे गति गिवन है, स्पीड गिवन है, वो कितनी गिवन है, वो 80 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से गिव जा रही थी व्हीकल। और उन्होंने निकालने को क्या बोला है, निकालने को बोला है कि वो 15 मिनट में, 15 मिनट्स में कितना कितना जो है वो कवर करेगी, ठीक है ना, कितना डिस्टेंस कवर करेगी। अब क्या करना है, अब आप देखिए डिस्टेंस मेरा मीटर में निकला पड़ा है, क्या डिस्टेंस मेरा मीटर में निकला पड़ा है और मुझे जो निकालना है, जो मुझे गिवन है, TIME गिवन है वो 15, आप देख सकते हैं 15 मिनट्स गिवन है और डिस्टेंस निकालना है ना, गति निकालनी है, ठीक है। अब आप देखिए इसको कैसे करेंगे। आप पहले इस 80 किलोमीटर को पहले तो मीटर में चेंज करना पड़ेगा, राइट, उसको मीटर में चेंज करना पड़ेगा। तो मीटर में चेंज करने के लिए उसको 1000 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इधर से ये 15 मिनट है, इस मिनट को पर सेकंड में चेंज करना पड़ेगा। तो it means, it means इसको साथ ही में ये क्या हो गया मेरा टोटल डिस्टेंस, ठीक है, और ये क्या हो गया मेरा TIME. ओ सॉरी, ये हमने तो डिस्टेंस नहीं निकालना, ये मेरी स्पीड है, वो मैंने मीटर में चेंज किया ना, और ये TIME, और मेरा निकल के क्या आएगा, मेरा निकल के आएगा डिस्टेंस, ठीक है जी। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं, कटिंग कर लेते हैं।
इसके साथ कटिंग हो गई, ठीक है, और ये टू के टेबल में टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, आगे कटिंग नहीं होती है, तो ये कितना आ गया आपका, एक सेकेंड, टू थ्री ज़ा सिक्स, हाँ ये आ रहा है थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, कटिंग हो रही है तो ये फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, और ये आ गया आपका एक दो तीन, ठीक है जी, ट्वेंटी थाउजेंड। तो ये आपका आंसर किसमें निकल के आया है, ये आंसर आपका मीटर में निकल के आया है, ठीक है, तो ट्वेंटी थाउजेंड मीटर आपका इसका आंसर है। नाउ कम, तो ये ऑप्शन देख लेते हैं, ये आपका A option is the right answer, twenty thousand metre, ठीक है, ये ऑप्शन आपका राइट है। Now come to the next question. Six question is, Ravi goes to school from her house, from him house in thirty minute, Raja take forty five minute in covering the same distance, find the ratio between time taken by Ravi and Raja. ठीक है जी, रवि जब अपने घर से स्कूल जाता है तो तीस मिनट में जो है वो चला जाता है, और राजा स्कूल का डिस्टेंस सेम रहेगा और, और घर का भी इवन, तो राजा अगर राजा जाता है तो फोर्टी फाइव मिनट में जाता है। रेशो निकालने को बोली है कि TIME की रेशो बताओ, ठीक है ना, TIME की रेशो बताओ रवि और राजा की। तो सिक्स सोल्यूशन आपके बोर्ड पे है, जो जो गिवन है पहले वो लिख लेते हैं। आपको गिवन क्या है कि अगर मैं बात करूं जो रवि है वो थर्टी मिनट लगा रहा है और जो राजा है वो फोर्टी फाइव मिनट लगा रहा है, राइट। और ये ऑब्वियसली मुझे TIME गिवन है, TIME ही तो गिवन है, और रेशो भी क्या बोली हुई है TIME की, दोनों की TIME की रेशो निकालो, ठीक है ना, ऐसे ही बोला है। तो सिंपल इनकी रेशो निकाल देंगे। पहले आप लिख लो, यहाँ पे ये रवि है और ये राजा है, इसका कितना गिवन था थर्टी और इसका गिवन कितना था फोर्टी फाइव, ठीक है। तो फिफ्टीन के टेबल में कर दूँ, ये आ गया टू और ये कितना आ गया थ्री। तो आप ये कह सकते हैं कि TIME की जो रेशो निकल के आई है टू रेशो थ्री निकल के आई है। अगर इसी सेम क्वेश्चन में मैं आपको थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज कर दूं और मैं अगर आपको ये बोल दूं कि आप इसमें SPEED निकालें और SPEED की रेशो निकालें, ठीक है ना, TIME की नहीं आप SPEED की रेशो निकालें, तो ये भी कॉन्सेप्ट हमने पार्ट टू में सीखा है कि SPEED और TIME का आपस में इनवर्स रिलेशनशिप होता है। तो इसी का आप TIME ऑलरेडी हमें दिया हुआ था, उसी की रेशो निकालने के बाद जब आपको आप इन्वर्स कर दोगे तो वो आपकी SPEED निकल आएगी। क्लियर? तो अगर आपको TIME का बोला है तो TIME का निकाल सकते हैं, अगर SPEED का बोला है तो इन दोनों का इन्वर्स कर देंगे तो आपके पास SPEED आ जाएगी। Now come to the next question. Seventh question आपकी स्क्रीन पे है। The question is, Question is a man perform two fifteenth of the total journey by rail, nine by twenty by bus and the remaining ten kilometre on the cycle. His total journey is. ठीक है जी। अब उसने क्या बोला है, उसने बोला है कि एक जो आदमी है, ठीक है, टू फिफ्टीन, मतलब एक अगर मैं बोलूँ, इस क्वेश्चन को पहले समझ लेते हैं, ये आपका एज सोल्यूशन बोर्ड पे है कि लेट सपोज ये एक टोटल जर्नी है, ठीक है ना, टोटल जर्नी है। इसका अगर मैं इतना पोर्शन बात करूँ, अगर ये मैं बोलूँ कि टू बाई फिफ्टीन है, ठीक है, ये जाता है बाय टोटल बाय रेल, है ना, बाय रेल से जा रहा है। और अगर मैं बोलूँ ये नाइन बाई ट्वेंटी जो है, नाइन बाई ट्वेंटी ये बाय बस जा रहा है और बाकी का जो रिमेनिंग है वो दस किलोमीटर जाता है, ठीक है, और वो रिमेनिंग कहाँ से जा रहा है, साइकिल से जा रहा है और वो दस किलोमीटर जा रहा है। डिस्टेंस सिर्फ मुझे इस दस का गिवन है, इस पूरे का डिस्टेंस नहीं पता, और क्वेश्चन में आपको पूरा डिस्टेंस निकालने को बोला है कि यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी बताओ, कि डिस्टेंस बताओ, यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी बताओ, ऐसे ही बोला है, ठीक है जी। अब हम क्या करेंगे, अब हम पहले देखेंगे ऑब्वियसली अब हम क्या करेंगे, अगर ये रेशो है, अगर आपको दिक्कत है, प्रॉब्लम है कि रिमेनिंग पार्ट कैसे निकालते हैं, रेशो क्या होती है, उसका टोटल कैसे है, तो आप रेशो के चैप्टर में जाके वीडियो में देख सकते हैं। जो इनका टोटल है वो अपने आप में एक वन होता है, वन। अगर हम परसेंटेज की बात करें तो परसेंटेज का जो टोटल है वो अपने आप में हंड्रेड होता है। उसी तरीके से अगर कोई फ्रैक्शन है, कोई रेशो है, उसका जो टोटल है वो अपने आप में वन होता है, ठीक है जी, वन होता है। अगर मैं, अगर मैं इतने पोर्शन का, इतने पोर्शन का हिस्सा प्लस कर दूं और उसको वन में से माइनस कर दूं तो वो तो मेरा रिमेनिंग पार्ट निकल आएगा जो मुझे चाहिए था। अगर मुझे रिमेनिंग पार्ट पता लग जाता है और उसका डिस्टेंस भी गिवन है तो मैं इजीली फुल डिस्टेंस निकाल सकती हूँ। क्लियर? अब इनको प्लस करना पड़ेगा, तो two by fifteen plus nine by twenty इनको प्लस करना पड़ेगा। अब ट्वेंटी ट्वेंटी का टेबल लिख लेते हैं, ठीक है, मैंने लिख लिया टेबल। अब इसको एक एक करके चेक कर लेते हैं। फिफ्टीन के टेबल पे ट्वेंटी नहीं आता तो ये इसका एलसीएम नहीं हो सकता, फिफ्टीन के टेबल पे फोर्टी नहीं आता तो इसका एलसीएम नहीं हो सकता, सिक्सटी फिफ्टीन के टेबल पे भी जाता है और ट्वेंटी के टेबल पे भी जाता है, तो it means इनका जो एलसीएम है वो कितना है, वो सिक्सटी है। अब इस पूरी को इसके साथ सॉल्व कर लेंगे तो टू बाई फिफ्टीन को जब मैं सिक्सटी से सॉल्व करती हूँ तो ये कितना आता है आपका एट आता है, ठीक है। और इस वाली को अगर मैं करूँ तो नाइन बाई ट्वेंटी को अगर मैं सिक्सटी से सॉल्व करती हूँ तो ये कितना आता है, ट्वेंटी सेवन आता है। ज़ीरो से ज़ीरो कट गई, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, ठीक है जी। तो इसको मैंने प्लस किया तो ये आता है थर्टी फाइव अपॉन सिक्सटी।
ये क्या आया है? ये टोटल निकल के आया है। ओ सॉरी, टोटल नहीं, ये यहाँ तक का डिस्टेंस आया है thirty five upon sixty. Total कितना था? टोटल तो वन था। अगर मैं उस वन में से thirty five upon sixty minus करती हूँ तो मेरा answer twenty five upon sixty आता है। कैसे? अगर इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या होती है, अगर आप वन में से कोई भी चीज़ माइनस करते हो, मतलब ऐसे फ्रैक्शन में कोई भी चीज़ माइनस करते हो तो उसका कैसे करना होता है, जैसे अगर मैं यही स्टेटमेंट ले लेती हूँ, इसका डिनोमिनेटर सेम रहेगा और न्यूमिनेटर क्या होगा, इसमें से ये चीज़ माइनस कर देनी है क्योंकि साइन माइनस का लगा हुआ है। तो सिक्सटी में से थर्टी फाइव माइनस करेंगे तो कितना आता है, ट्वेंटी फाइव। सेम ऐसे अगर मेरे को प्लस करना हुआ, प्लस करना हुआ तो यहाँ पे सिक्सटी आ जाएगा और सिक्सटी में से थर्टी फाइव प्लस करेंगे तो जितना टोटल आएगा वो मेरा ऊपर न्यूमिनेटर में आ जाता है। यहाँ पे माइनस था तो मैंने माइनस कर दिया, तो माइनस करने के बाद ट्वेंटी फाइव अपॉन सिक्सटी। अब आप ये देखिए, ये मेरा निकल के आया है रिमेनिंग पोर्शन। रिमेनिंग कौन सा, ये वाला, ये जो दस किलोमीटर वाला है, ये मतलब कितना है, ये गिवन है ट्वेंटी फाइव ओवर सिक्सटी। ठीक है, अब पर मुझे टोटल जर्नी निकालनी है। अगर मुझे पार्ट भी गिवन है, ये मुझे पार्ट, ओ सॉरी, इसका रिमेनिंग पोर्शन गिवन है, साथ में किलोमीटर्स गिवन है, तो आप कैसे निकालते हैं टोटल जर्नी? ठीक है, मैं यहाँ लिख देती हूँ। तो टोटल जर्नी कैसे आएगी, टोटल जर्नी आएगी कि जितना दस है, टेन है, इस पार्ट को आप रेसिप्रोकल कर दीजिए, इस पार्ट को आप रेसिप्रोकल कर दीजिए। कैसे, मैं आपको ये भी बता देती हूँ। अगर ये twenty five upon, upon sixty है तो आपको पता है जो नीचे वाली चीज़ होती है वो हमेशा और हमेशा टोटल होती है, राइट। और हमें जो ये टेन की वैल्यू गिवन है, ये पच्चीस की वैल्यू दस है, ना कि सिक्सटी की वैल्यू। तो पच्चीस की वैल्यू दस है और मुझे सिक्सटी की वैल्यू निकालनी है, तो आप कटिंग कर लीजिए। तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, और ये कितना आ गया ट्वेल्व, और ये कितना आ गया ट्वेंटी फोर। ये किलोमीटर में था, हाँ जी किलोमीटर में था। तो पूरी जर्नी का कितना निकल के आता है ट्वेंटी फोर किलोमीटर। यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होना, सिंपल सी एक बात है, फ्रैक्शन गिवन है, ठीक है, मैं क्लैरिफिकेशन से बता देती हूँ। फ्रैक्शन गिवन है और उसी का मुझे किलोमीटर गिवन है और मुझे टोटल निकालना है, सीधा टेन को इस फ्रैक्शन को रेसिप्रोकल कर दीजिए और आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है जी, ये सारे जो क्वेश्चंस थे ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस थे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है प्लीज़ इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, और ये वीडियो उन बच्चों तक ज़रूर पहुंचाएं जो घर बैठ के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं। Thank you.